दोस्तो ये कहानी एक ऐसी लड़की की है जो अपना बॉयफरेंड के प्याल में इतनी उतावली पागल हो जाती है जिसके पैसों की कमी को पूरा करने के लिए वो ब्रोथल यानि कोठा नंबर 64 में चली जाती है जहां वो अपनी काली तितली का काला चमकादर बनवा लेती है लेकिन इसके बाद इसका अभियप उसे घंटा बाओ नहीं देता और वो सहर की नंबर वन हस्ती यानि नंबर वन 64 की घस्ती बन जाती है जिससे सहर का हर एक बंदा ठोकता है तो चलिए देखते हैं इस प्यारी सी गलफरेंड की कहानी को और हाँ एक लाइक, कमेंट, सस्क् इस रुआत नीमो नाम की एक लड़की के साथ होती है, जो आज उचल उचल कर और मटक मटक के अपना बॉइफ्रेंड नुन्नू से मिलने जा रही होती है, वो सोचती है आज मेरा नुन्नू मुझे पटक पटक के पेलेगा, लेकिन नुन्नू की बात सुनकर नीमो की फटक साथ रहेंगे, दोस्तों नीमो नुन्नू से इतना प्यार करती है, कि वो उसके लिए कोठे में क्या कहीं भी जा सकती थी, इसके बाद वो एक ब्रोथल में जाती है, जहां वो कोठे की मालकिन रानी बेगम से मिलती है, वहीं रानी बेगम उसे उपर से नीचे तक ताड़ क कहती है, मुझे जितना बताया था, तुम उसे भी ज़्यादा कंचा पीस हो, लेकिन नीमो कहती है, आप मेरे फिगर को नजर मत लगाओ, मुझे यहां के बारे में कुछ नहीं पता, तो रानी बेगम कहती है, बेटा कोठे का एक दिन का स्वाद बाहर की दुनिया के 10 साल के इक्वल होता है, और धीरे धीरे तुम सब का स्वाद लेना सीख जाओगी, अब यही तुम्हारी जिंदगी है और यही दुनिया है, इसके बाद रानी बेगम नीमो को उसका कमरा दिखाती है, और कहती है, तुम्हें एक प्राइवेट रूम भी दिया जाएगा, जहां पूछती है, कि तुम्हारा फिंप कौन है, लेकिन नीमो को कुछ समझ नहीं आता, इसके बाद रानी बेगम नीमो से कहती है, तुम्हें अपने फिगर को टाइट और दमदार रखना है, जिससे ज़्यादा क्लाइंट्स तुम्हें धो सकें, और वो उसे डॉक्टर के पास ले जाती है, तो वहीं डॉक्टर नीमो से कहता है, चल जल्दी नंगी हो जा, मुझे तेरा चेक अप करना है, लेकिन भाई डॉक्टर ज़रूर कोठे का है, लेकिन नमबर वन ब्रांडेड बंदा है, जब डॉक्टर नीमो का बोड़ी चेक अप कर रहा होता है, तो वो नी अगले दिन रानी बेगम नीमो को पैपरिका नाम से इंटर्डूस करवाती हैं दोस्तों पैपरिका का मतलब होता है तीखी लाल मिर्च क्योंकि नीमो इतनी होट लड़गी थी कि जो भी उसे देखे तो देखता रह जाए और साथ ही उसकी जवान भी बहुत चलती थी कोठे म पैपरिका नेमो को एक क्लाइंट मिल जाता है जहां रानी बेगम बहुत खुश होती है और वहीं पेलन का अरप चालू होता है कि उससे पहले पैपरिका उसे रोग देती है तब यहां वो उससे कहता है मांगता हूं तो देती नहीं जवाब मेरी बातों का देती है तो खड जवान आदमी लड़के सब पैपरिका कोई चूश करके ले जाके जीतोड बजाते थे और बीते पंदा दिनों में उसना 40 से ज़्यादा बुड़ों के साथ गेम बजवा लिया था जिसकी वज़े से उसके पास ज़्यादा पैसे जमा हो जाते हैं और वहीं रानी बेगम भ बताती है जिसे सुनकर वेगम की तिटली में भी खुजुली मज जाती है और वो अपने नकली गोड़े के गोड़े से पैपरिका के साथ ही जमाजम कर देती है उसके बाद पैपरिका की दोस्ती से पहले क्लिएंट फ्रेंकों से हो जाती है जो एक साथ देट पर जाते हैं दरसल फ्रेंको को पैप्रिका से प्यार हो जाता है, फ्रेंको नीमो से कहता है, तुम मुझसे साधी कर लो, लेकिन पैप्रिका कहती है, मैं अपने नुन्नू से बहुत प्यार करती हूँ, जैसे ही वो अपनी बिजनस मीटिंग खतम करके घर आएगा, मैं ये काम छोड़ कर उससे साधी कर लूँगी, इसके बाद वो अपने बॉइफ्रेंड को कॉल लगाती है, जो इसकी कॉल को पिक नहीं करता, जिससे पैप्रिका का मूड ओफ हो जाता है, तो वहीं फ्रेंग को पैप्रिका का मूड सही करने के लिए, उसे डिनर पर ले जाता है, जहां वो काफी मस्ती करते हैं, और वहीं पैप्रिका अपने बॉइफ्रेंड को किसी और लड़की के साथ देखती है, जिसको देखकर पैपरिका के पैर सो जमीन गायव हो जाती है पैपरिका नीनू से पूछती है ये लड़की कौन है और तुम लंडन से कब वापस आए तो वहीं दूसी लड़की बोलती है तू कौन है तो पैपरिका कहती है मैं इसकी दिदम पतनी नीमो हूँ तो वो हसकर बोलती है अबे मैं इसके साथ 3 साल ते ठुकवा रही हूँ तो पैपरिका कहती है मैं तो 4 साल से तो ये सुनकर वो लोंडिया वहाँ से चली जाती है और उसके पीछे पीछे नुन्नू उसे मनाने चला जाता है ये देखकर वो समझ जाती है कि मेरा चूतिया कट गया है और डॉक्टर साही कह रहा था जिससे नुन्नों बहुत ज़्यादा सेहड हो जाती है जिसके लिए दिन रा ठुकी उसी ने मेरा तितली का काला चमकादर बनवा दिया जिसका फायदा उठा कर फ्रेंको नीमो को अपन मना कर देती है क्योंकि वो फ्रेंकों से कहती है प्यार में धोका और तुम सब ने मुझे ही ठोका मेरा मन करे तो तुमारे पिछवाड़े में दे दू लोटा वहीं पैपरिका फ्रेंकों से ये बोलते हो जाती है अब मैं फिर से कोटे में काम करूंगी क्योंकि तुम लोग तो अब यहां पर पैपरिगा को पिम्प का मतलब पता चलता है दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नुन्नु एक घटिया और हरामी टाइप का लॉंड़ा है जो शरीफ लड़कियों को अपने जाल में फसा के ब्रॉथल में पैसे के लिए काम करवाता है वहीं पैपरिगा कर दिया था यह देखकर पैपरिगा काफी डर जाती है वो डिसाइड करती है वो इस कोटे को छोड़कर कहीं दूर चली जाएगी और एक अच्छी सी जौब करेगी अगले दिन पैपरिगा अपने मिसन पर निकल जाती है जहां उसकी मुलाकात उसी पिम्प से होती है जिसन वो उसे जौब पर नहीं रखता क्योंकि उस पिम्प ने पहले ही पैपरिगा को जौब दिने से मना कर दिया था क्योंकि वो पिम्प पैपरिगा से अपना कमिसर बनाना चाहता था लेकिन इसके बाद पैपरिगा के पास कोई रास्ता नहीं होता वो इस पिम्प के बैकाव काम करने वाली एक लड़की भगवान को प्यारी हो जाती है ये देखकर पैपरिगा की फटके चार हो जाती है वो सोचती है ये काम करकर के एक दिन वो भी भगवान को प्यारी न हो जाए लेकिन एक बुड़ा क्लाइंट पैपरिका को समझाता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा तो आजा रानी दे दे अपना पानी, मुझे कर दे भंड, दे दू मैं तुझे अपना हैंड पंप एक दिन पैपरिका को वहीं पर फ्रैंको मिलता है, जिसे देखकर उसके मन में लड़ो फूटने लगते हैं और उनसे रान नहीं जाता, और जीतोर ठुगाई हो जाती है वहीं फ्रैंको पैपरिका से कहता है, मुझे एक बोट लेनी है, जिसके लिए मुझे पैसो की नीड है तो वहीं पैपरिका फ्रैंको को थोड़े पैसे देती है, तो फ्रैंको कहता है मैं तुम्हें ये जल्दी लोटा दूंगा और हम दुनों जल्दी साधी करेंगे इसके बाद हम देखते हैं कि पैपरिका जिस कोठे में काम करती थी वो बैन हो जाता है इसके बाद पैपरिका फिर से सहर केक नए कोठे में एंटी लेती है जहां उसकी ओनार उसे रख लेती है तभी पैपरिका को पता लगता है कि फ्रेंगो की बोट पुलिस ने पकड़ ली है जिसे सुनकर वो बहुत स्याड हो जाती है एक दिन उसी ब्रोथल में एक सरकारी बाबू आता है क्योंकि उसे पता लग गया था कि दीरे दीरे सारे कोठे बैन हो जाएंगे और मेरे ये निठले लॉंड निठले ही रह जाएंगे इसलिए वो अपने बेटे के बत्रे पर उनका निठला पंदूर करने के लिए कोठे मिलाता है जहां उसका लड़का सभी लड़कियों में से पैपरिका कोई चूस करता है वहीं उस सरकारी बाबू को भी पैपरिका रास आ गई थी वो एक दिन पैपरिका को अपने बत्रे पर बुलाता है और अपनी 20 साल की हवस वाली प्यास बुजा लेता है और इस बुड़को मज़ा आ जाता है जिससे खुश होकर वो सब के सामने पैपरिका को साधी के लिए प्रपोस कर देता है और फाइनली वो साधी कर लेते हैं लेकिन बुड़के ने ज़्यादा ही जवानी का जोज दिखा दिया था जिससे वो भगवान को प्यारा हो जाता है और अब उसकी सारी प्रपरिका के माल के इन पैपरिका बन जाती है इतने सारे पैसे होने पर पैपरिका फ्रैंको को एक नई बोर्ट दिलवा देती है अब वो दोनों खुशी-खुशी साथ देने लगते हैं और यही मूवी का एंड हो जाता है दोस्तो इस मूवी का नाम है पैपरिका जो कि साल 1991 में रिलिस कही गई थी जिसे IMDV पर 5.6 की डेटिंग मिली है आउट अप 10 में से आई होप आपको मेरा एक्स्प्लेइन पसंद आया होगा तो दोस्तो अभी तक आपने हमारे Facebook पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजे यार लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मेरे जिस भी भाई को मुझसे बात करनी हो तो मुझे Instagram पर फोल्यो करके मेसेज कर लो तो कैसा लगा मेरा अगर मेरे भाईयों और बहनों को मेरा एक्स्प्लेन पसंद आए हो तो आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेयर जरू करो तो मिलते हैं आप से ऐसी नेस्ट वीडियो में